Ashoka Academy के Ashoka the exam guru YouTube channel में साथियों आपका बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है। लीजिए साथियों, आज हम फिर आए हैं Geography के एक फिर नए सेट के साथ में, प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री, और काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा आज का सेशन, ऐसी मुझे उम्मीद है। देखिए साथियों, आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन आ चुका है, दीर्घ रेडियो तरंगें पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित होती हैं? देखिए साथियों, पृथ्वी की किस सतह से या वायुमंडल की किस सतह से दीर्घ रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं? जैसा कि आपको बताया गया है, रेडियो तरंगें जो पृथ्वी पर वापस होती हैं वो आपकी आयन मंडल से वापस होती हैं। जी हाँ साथियों, आयनोस्फीयर से वापस होती हैं। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन कहाँ पर केंद्रित है? तो कौन सा ऐसा स्थान है जहाँ पर ओजोन केंद्रित है? वायुमंडल का जो सबसे पहला मंडल है ट्रोपोस्फियर, सेकंड नंबर पर जो स्ट्रेटोस्फीयर आता है, स्ट्रेटोस्फीयर क्या जो ऊपरी हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है, ये आपका ओजोन लेयर का है। तो स्ट्रेटोस्फीयर मीन्स समताप मंडल, तो समताप मंडल आपका कौन सा हो गया? Option one. Question number two के लिए ऑप्शन वन जो है सही उत्तर होगा। आप लोग साथ साथ में रिप्लाई देते जाएं, सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर करें, कमेंट बॉक्स में अपना जो है व्यू जरूर बताएं। विसुवियस, जी हाँ साथियों, नेक्स्ट आपका विसुवियस ज्वालामुखी किस देश में है? विसुवियस ज्वालामुखी जो है साथियों आपका इटली में है। ठीक है साथियों, विसुवियस ज्वालामुखी इटली में है और एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है ये। इसके अलावा इटली के और हैं माउंट एटना, जी हाँ साथियों माउंट एटना, स्ट्राम्बोली, स्ट्राम्बोली जो है भूमध्य सागर में स्थित है, इसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। ठीक है साथियों, लेकिन यह अधिकार क्षेत्र जो है यहाँ पर इटली का ही आता है। तो मैं समझता हूँ विसुवियस है, माउंट एटना है, स्ट्राम्बोली है, ये इटली के ज्वालामुखी हैं, जिसमें से विसुवियस है आपका प्रसुप्त ज्वालामुखी है, माउंट एटना सक्रिय है और स्ट्राम्बोली भी सक्रिय है। इसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। कई बार साथियों पूछा गया भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं, तो स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी के लिए। ठीक है साथियों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई? जी हाँ साथियों, बहुत कई बार पढ़ा हुआ है आपका, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई? देखिए, एक जो भारत का ऊपरी एरिया है ये वाला ये वाला एरिया जो है ये चाइना का एरिया है साथियों। इसके नीचे अगर आप कहोगे तो ये भारत है। तो चाइना जो है आपका अंकारा लैंड का हिस्सा है, जबकि भारत जो है गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। यहाँ पर जो है आपकी हिमालय पर्वतमालाएँ हैं। तो हिमालय की उत्पत्ति जो है, हिमालय पर्वतमालाएँ बहुत समय पहले नहीं थीं। ये जो है हमारा जो इंडिया वाला हिस्सा है जिसको गोंडवाना लैंड कहते हैं, ये अंकारा लैंड से टकराने से पहले यहाँ पर एक टेथिस सागर था। जी हाँ साथियों, टेथिस सागर की मिट्टी, टेथिस सागर का ही मलबा ऊपर उठ के आ गया, जो कि हिमालय पर्वतमालाओं के रूप में आज हम देखते हैं। एक बात और ध्यान रहे, हिमालय पर्वत जो है भारत के सर्वोच्च, वो भारत नहीं विश्व के सर्वोच्च पर्वतों में से सर्वोच्च पर्वत पर्वतों में गिना जाता है। और दूसरी बात क्या है, नवीनतम पर्वत श्रेणियाँ भी विश्व की यही हैं, हिमालय पर्वतमालाएं। ठीक है साथियों, तो नवीनतम भी यही है, सर्वोच्च भी यही है। इसका उदाहरण है जो आपका माउंट एवरेस्ट है, दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर, आपका महान हिमालय या ग्रेटर ग्रेट हिमालय में स्थित है साथियों। तो आपका टेथिस सागर यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। मैं समझता हूँ सभी लोग एंजॉय कर रहे होंगे। Now see next question, भूकंप में धरातलीय तरंगें होती हैं, प्राथमिक तरंगें, एल तरंगे, गौण तरंगे, प्राथमिक और गौण दोनों तरंगे। ठीक है साथियों, तो आइए हम देखते हैं प्राथमिक तरंगे। जो पी वेव होती हैं, प्राथमिक वेव होती हैं, ये साथियों केवल केवल जो है ठोस में चलती हैं। ठीक है, वो ठोस और तरल दोनों में चलती हैं ये, सॉरी ठोस और तरल। जबकि एस तरंगे हैं जिसको सेकेंडरी वेव्स कहते हैं, ये ठोस में चलती है। जो एल वेव है, जो एल वेव है जिसको लॉन्गिट्यूडनल कहते हैं, जिसको हम लॉन्गिट्यूडनल कहते हैं, ये तरंग जो है धरातलीय तरंग है, सबसे ज़्यादा खतरनाक है, इससे सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। ठीक है साथियों, तो भूकंप में धरातलीय तरंगे हैं तो एल तरंगे जो हैं आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जो हैं ये धरातलीय तरंगे हैं और ये सबसे ज़्यादा खतरनाक भी होती हैं, इनसे सबसे ज़्यादा नुकसान होता है और सबसे कम स्पीड जबकि इनकी होती है। सबसे तेज़ स्पीड वाली आपकी तरंगें कौन सी होती हैं? पी, सेकंड नंबर एस का आता है और थर्ड नंबर जो है एल का आता है। एल तरंगे सबसे कम स्पीड वाली धरातलीय होती हैं और सबसे ज़्यादा घातक और नुकसानदायक होती हैं। ठीक है साथियों, now see question number six है, निम्न में से कौन एक बलित पर्वत है? बलित पर्वत बताना है साथियों। देखिए जो हिमालय पर्वतमालाएं हैं, ये हिमालय पर्वत है, यह बलित पर्वत का उदाहरण है। बलित का मतलब होता है फोल्डेड। जी हाँ साथियों, बलित का मतलब होता है फोल्डेड।
फोल्डेड पर्वत भी है ये। एक बात और ध्यान रहे, ये पर्वत आपका जो है हिमालय पर्वतमालाएं जो हैं टेथिस की भूसन्नति से उत्पन्न हुई हैं, जैसा कि लास्ट क्वेश्चन में या पिछले क्वेश्चन में हमने आपको बताया था। ठीक है साथियों, तो हिमालय पर्वत जो है, हिमालय आपका सही उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। पेंगुइन पक्षी, पेंगुइन पक्षी किस प्राकृतिक प्रदेश में पाया जाता है? पेंगुइन जो है आपका बिल्कुल ध्रुवीय क्षेत्र में पाया जाता है। पेंगुइन जो है ध्रुवीय क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है, टुंड्रा प्रदेशों में पाया जाता है। तो आपका जो सही ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए दो वाला हो जाएगा। ठीक है साथियों, इसके अलावा टुंड्रा प्रदेशों में जो पाए जाने वाले जीव होते हैं, रेंडियर है, भालू है, लोमड़ी है, व्हेल है, सील है, बालरस है, ये सब टुंड्रा प्रदेशों में पाए जाते हैं। ठीक है साथियों, तो ऑप्शन टू आपका सही उत्तर होगा यहाँ पर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी प्राकृतिक प्रदेश साल भर हिमाच्छादित रहता है? ये साल भर लिखा हुआ है, साल भर हिमाच्छादित रहता है। साल भर बर्फ से ढका रहने वाला कौन सा प्रदेश है? सवाना प्रदेश, भूमध्य सागरीय प्रदेश, टुंड्रा प्रदेश और टैगा प्रदेश। देखिए अभी लास्ट क्वेश्चन में एक बात चल रही थी, ये जो ध्रुव है हमारी, ध्रुवों वाला जो क्षेत्र है, बर्फीला क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र जो है टुंड्रा प्रदेश है। और ये क्षेत्र ऐसा है, यहाँ पर बारिश कम होती है, बर्फ से साल भर ढका रहता है, बर्फ से साल भर ढका रहता है। टेम्परेचर यहाँ का हमेशा माइनस में होता है। तो ये कौन सा क्षेत्र है बताइए? टैगा है, टुंड्रा है, भूमध्य सागरीय प्रदेश है या सवाना है? मैं समझता हूँ आप सभी लोग बहुत आसानी से पहचान पा रहे होंगे। जी हाँ साथियों, यही आपका टुंड्रा प्रदेश है, यही आपका टुंड्रा प्रदेश है। ऐसा प्रदेश जो हिमाच्छादित हो, साल भर हिमाच्छादित हो, तो साल भर हिमाच्छादित रहने वाला टुंड्रा प्रदेश है, चाहे नॉर्थ पोल पर हो या साउथ पोल पर हो। Now see next question, किस प्राकृतिक प्रदेश को शीत मरुस्थल कहा जाता है? जी देखिए, शीत मरुस्थल किसे कहा जाता है? अब मरुस्थल तो आप जानती हैं, मरु मीन्स मरा हुआ स्थल, जहाँ पर जीव जंतुओं के लिए एक जो है उचित तापमान ना हो, रहने खाने की व्यवस्था ना हो, ऐसे क्षेत्र को मरुस्थल कहते हैं। मरुस्थल चाहे गर्म हो या ठंडा हो, मरुस्थल तो मरुस्थल होता है। किस प्राकृतिक प्रदेश को शीत मरुस्थल कहते हैं? विश्व के जो शीत मरुस्थल है वो हमारे कहाँ पर होंगे? ध्रुवों पर होंगे।
यहाँ पर कम बारिश होती है, बारिश नाम मात्र को होती है साथियों, साल भर बर्फ से ढका रहता है ये वाला क्षेत्र। और इसी क्षेत्र को हम क्या बोलेंगे, टुंड्रा प्रदेश के नाम से भी जानेंगे। इसको हम शीत मरुस्थल के नाम से भी जानते हैं टुंड्रा प्रदेश के लिए। देखो एक दूसरे से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं, आप सभी लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी की ऋतु में सूर्य कभी अस्त नहीं होता? किस प्राकृतिक प्रदेश में अस्त नहीं होता है? ये भी देखिए आ गया। प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी की ऋतु में सूर्य अस्त नहीं होता। देखिए ये हमारा रहा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये रहा सदर्न हेमिस्फीयर। ऊपर वाला जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जिसको हम उत्तरी गोलार्ध बोलेंगे, और नीचे वाला क्या बोलेंगे, दक्षिणी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, इस समय में गर्मी की ऋतु आ रही है और गर्मी की ऋतु जो है, सूर्य जो है हमारा उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में इस समय लंबा चमके चमक रहा है। 21 जून को यहाँ पर जो है सबसे बड़ा दिन होगा, 21 जून को सबसे बड़ा दिन होगा यहाँ पर कर्क रेखा पर या भारत में। और जबकि ये वाला क्षेत्र जो है ये गर्मी वाला क्षेत्र होगा और यहाँ पर सूर्यास्त जो है छः महीने तक नहीं होगा। यहाँ पर सूर्य जो है छः महीने तक सूर्य मतलब जो है नहीं डूबेगा। कौन कौन से महीने हो जाएंगे? 23 मार्च के बाद में अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, कुछ मार्च के दिन और कुछ सितंबर के दिन आके छः महीने का समय हो जाएगा और यहाँ पर सूर्य नहीं डूबेगा उत्तरी ध्रुव पर। इसी प्रकार से आपका सितंबर के बाद में सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, और ये समय जो है यहाँ पर जो है सूर्य छः महीने के लिए नहीं डूबता है। तो आपसे पूछा गया है किस प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी में गर्मी में गर्मी की ऋतु में सूर्य नहीं डूबता है। देखिए सूर्य छः महीने तक नहीं डूबता, यहाँ पर गर्मी की ऋतु हो, और गर्मी की ऋतु जबकि यहाँ पर हो, इस वाले क्षेत्र में हो, तो यहाँ पर भी सूर्य जो छः महीने तक नहीं डूबेगा। इसीलिए कहा जाता है ध्रुवों पर छः महीने का दिन और छः महीने की रातें। जब यहाँ पर छः महीने दिन रहेगा तो यहाँ पर छः महीने अंधेरा रहेगा, यहाँ पर छः महीने अंधेरा रहेगा तो यहाँ पर छः महीने दिन रहेगा। अंधेरा का मतलब बिल्कुल प्रचंड अंधेरा यहाँ पर ध्रुवों पर कभी नहीं रहता है साथियों। ठीक है, आपके मन में आता होगा छः महीने तक ये लोग सोते रहते होंगे, किस प्रकार का जीवन यापन होगा। तो मैं समझता हूँ आपसे क्वेश्चन पूछा गया है किस प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी की ऋतु में सूर्य कभी अस्त नहीं होता, तो कौन से प्राकृतिक प्रदेश हो गए बताइए साथियों। टुंड्रा हो गए, टैगा हो गए, भूमध्य सागरीय प्रदेश हो गए। भूमध्य सागर ये तो देखो ये वाला क्षेत्र है, ठीक है, तो ना टैगा होगा, आपका हो जाएगा आंसर टुंड्रा। जी हाँ साथियों, टुंड्रा प्रदेशों में सूर्य छः महीने दिन रहता है और छः महीने रात रहती है। क्लियर हो गया साथियों? तो टुंड्रा प्रदेश तो मैं समझता हूँ कभी भी भूलोगे नहीं अब आप। Now see next question, मानसूनी प्रदेश के अधिकांश निवासियों के जीवन का मुख्य आधार क्या है? मानसूनी प्रदेश, जी साथियों, उद्योग पालन, पशुपालन, कृषि, खनिज उत्खनन। जी, जहाँ पर भी विश्व में मानसून आता है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं भारत की जलवायु कैसी है, भारत की जलवायु कैसी है, मानसूनी है, क्योंकि इसको मानसून कहाँ से मिलता है? अरब सागर से मिलता है, बंगाल की खाड़ी से मिलता है। ठीक है साथियों, तो ये बंगाल की खाड़ी से और अरब सागर से भारत को मानसून मिलता है, इसलिए भारत की जलवायु कैसी है? मानसूनी है। और यहाँ पर कृषि की प्रधानता है। क्या की प्रधानता है? कृषि की प्रधानता है। ठीक है साथियों, तो मानसूनी प्रदेश की अधिकांश निवासियों का जीवन का मुख्य आधार क्या है? कृषि होगा। आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा हो रहा होगा मैं समझता हूँ। वेरी नाइस, आप लोग सही जवाब दे रहे हैं, वेरी गुड। देखिए, रोपड़ कृषि किस प्राकृतिक प्रदेश में की जाती है? विषुवतीय प्रदेश में, सवाना प्रदेश में, भूमध्यसागरीय प्रदेश में, या इनमें से कोई नहीं? देखिए, रोपड़ कृषि को ही हम क्या बोलते हैं? रोपड़ का एक नाम है बागाती। बागाती कहते हैं इसके लिए, बागानी कहते हैं या प्लांटेशन कहते हैं। अजी आप बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझ जाइए कि धान है, धान की अपने क्षेत्र में रोपाई की जाती है, धान की रोपाई होती है, धान बोया नहीं जाता, बुवाई नहीं होती है, रोपाई होती है अपने क्षेत्र में। जबकि विश्व के अधिकतम क्षेत्रों में क्या है, इसको बुवाई ही होती है। तो रोपड़ क्षेत्र या बागाती, बागानी, प्लांटेशन। देखो प्लांटेशन कौन कौन सी खेती का होता है, आप केवल धान के पॉइंट ऑफ व्यू से ना देखें। चाय का प्लांटेशन होता है, कोको है, रबड़ है, मिर्च है, केला है, इनका सबका प्लांटेशन होता है। और ये प्लांटेशन वाली खेती होती है, रोपड़ खेती होती है, एक ऐसी खेती होती है, उन्नत कृषि होती है, मशीनों का इस्तेमाल इसमें किया जाता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी इसमें अपनाया जाता है। और ऐसी खेतियाँ क्या होती हैं, वाणिज्यिक कृषि भी एक तरीके से मानी जाती हैं। ठीक है साथियों, तो रोपड़ कृषि किस प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाती है? सवाल आपका ये है, कौन सवाल है, किस प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाती है? तो ऐसा प्राकृतिक प्रदेश कौन सा है? भूमध्य सागरीय प्रदेश है, ये वाला क्षेत्र है। तो ये वाला क्षेत्र जो है आपका ऑप्शन ये वाला हो जाएगा। ठीक है साथियों, इन प्रदेशों में रोपड़ कृषि को अपनाया जाता है। जैसा कि मैंने बताया, चाय है, कहवा है, कोको है, मिर्च है, मसाले हैं, केला है, ठीक है, आदि आदि। Now see next question, किस प्राकृतिक प्रदेश को विकास का प्रदेश कहा जाता है? विकास का प्रदेश कौन सा प्राकृतिक प्रदेश है? विषुवतीय प्रदेश है, भूमध्यसागरीय प्रदेश है, सवाना प्रदेश है या मानसूनी प्रदेश है? बताइए साथियों, कौन सा प्रदेश है जिसको हम विकास का प्रदेश कहेंगे? जी हाँ साथियों, देखिए विकास कहाँ पर ज़्यादा होगा, विकास कहाँ पर ज़्यादा होगा? देखिए मानसून काल है, मानसून की वजह से यहाँ पर कृषि विभिन्न तरीके की होती है, विभिन्न तरीके की फसलें होती हैं और ऐसे क्षेत्रों में विकास का प्रदेश कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर कृषि तथा अन्य खाद्यान्नों का बहुत ज़्यादा चलन होता है। ठीक है साथियों, तो मानसूनी प्रदेशों को विकास का प्रदेश कहा जाता है। विश्व में जितने भी मानसून प्रदेश हैं, चाहे किसी भी कंट्री के हों, ठीक है साथियों, और मानसून प्रदेश हमेशा मतलब अक्सर जो देखे गए भूमध्य सागरीय प्रदेशों के आसपास ही होते हैं। तो मानसून प्रदेश, ठीक है साथियों, अगर यहाँ पर मानसून ऑप्शन नहीं होता तो भूमध्य सागरीय प्रदेश भी आप या विषुवत रेखीय प्रदेश भी आप टिक कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्राकृतिक प्रदेश को मौसमी वर्षा होती है? में मौसमी वर्षा होती है मुख्यतः गर्मी के अंत में होती है। हम आपसे जानना चाहते हैं किस प्राकृतिक प्रदेश में मौसमी वर्षा होती है और मुख्यतः गर्मी के अंत में होती है। थोड़ा सा हम आपको याद दिला दें कि इस समय गर्मी का सीजन चल रहा है। कौन सा सीजन चल रहा है भारत में? गर्मी का सीजन चल रहा है साथियों। अगर हम इस सीजन की बात करें तो ये सीजन गर्मी का कब तक रहेगा? जून तक रहेगा। और जून के लास्ट आते आते जो है यहाँ पर क्या होने लगेगी? बारिश होने लगेगी। तो किस प्राकृतिक प्रदेश में मौसमी वर्षा होती है? अब बताइए, प्रेरी प्रदेश में, मानसूनी प्रदेश में, भूमध्यसागरीय प्रदेश में अथवा विषुवतीय प्रदेश में? सभी लोग बहुत जल्दी से बताइए, बहुत ही आसान है ये। देखिए भारत कैसा है? मानसूनी देश, मानसूनी प्रदेश है ये भारत। मानसून से वर्षा यहाँ पर होती है और यहाँ पर गर्मी के बाद में क्या होती है? वर्षा ऋतु आती है। सारे संकेत आपके क्लियर हो रहे हैं, ठीक है, वेरी नाइस। देखिए now see question number fifteen, Canada के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान कहलाते हैं। कनाडा के मध्य के अक्षांशीय घास के मैदान कहलाते हैं। बहुत जल्दी बताइए। प्रेरीज, पंपास, डाउन्स, स्टेपीज। जी साथियों, बहुत जल्दी बताइए। प्रेरीज, पंपाज, डाउन्स, बेल्ट्स। सबसे पहले हमको देखना होगा ये जो कनाडा है ना, कनाडा, कनाडा जो है नॉर्थ अमेरिका के क्षेत्र का हिस्सा है ये नॉर्थ अमेरिका। और नॉर्थ अमेरिका का वो सॉरी नॉर्थ अमेरिका का यूएसए ये वाला हो गया और ये वाला कनाडा हो गया। कनाडा जैसा कि आप देख रहे हैं ये कौन सा क्षेत्र है बताइए? शीतोष्ण कटिबंधीय है क्षेत्र। ये कौन सा क्षेत्र है? शीतोष्ण कटिबंधीय है। और ये वाला क्षेत्र कौन सा कहलाएगा? ये वाला क्षेत्र ये उष्णकटिबंधीय जाएगा। उष्णकटिबंधीय, शीतोष्णकटिबंधीय। आपसे घास के मैदान उष्णकटिबंधीय और शीतोष्णकटिबंधीय के रूप में भी पूछे जाते हैं। जबकि हम बात करेंगे कनाडा की, तो कनाडा में, कनाडा के मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में घास के मैदान कहलाते हैं। तो जो कनाडा वाले जो घास के मैदान हैं ये क्या कहलाते हैं? इनको हम प्रेरीज कहते हैं। इनको हम कहते हैं प्रेरीज कहते हैं साथियों, ठीक है। ये उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं प्रेरीज। प्रेरीज कहाँ पर पाए जाते हैं? North America. देखिए आपका कनाडा भी नॉर्थ अमेरिका में ही है, तो आपका ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर ठीक हो जाएगा। Now see next question, निम्न में से कौन शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है? शीतोष्ण कटिबंधीय। अब शीतोष्ण कटिबंधीय का दायरा कौन सा हो गया? ये तो आपका उष्णकटिबंधीय हो गया ये वाला सब क्षेत्र, इस लाइन से और इस लाइन से ऊपर के ये शीतोष्ण कटिबंधीय, ये शीतोष्ण कटिबंधीय, ये वाला शीत कटिबंधीय है। तो ये वाला जो क्षेत्र है वो शीतोष्ण कटिबंधीय, ये वाला क्षेत्र और ये वाला क्षेत्र। अब बताइए, और ये आपका रहा, ये रही आपकी विषुवत रेखा। मैं गलत बना बैठा, सॉरी, थोड़ा समझें। ये विषुवत रेखा, ये वाला जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र रहा, ये शीतोष्ण है और ये वाला शीतकटिबंधीय है। तो ये शीतोष्ण वाले क्षेत्र हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि है, कंपोज, सवाना, लानोज। देखिए उष्णकटिबंधीय में कौन कौन से आ जाएंगे? कंपोज, पार्कलैंड, सवाना, लानोज। तो उष्णकटिबंधीय हो गए। कंपोज, सवाना एक उष्णकटिबंधीय है, लानोज भी उष्णकटिबंधीय है, ऊपर वाले तीनों उष्णकटिबंधीय हैं। तो ये वाला बेल्ट वाला जो है शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, बेल्ट। यह साथियों बेल्ट्स वाला जो हिस्सा है ये आपका आता है दक्षिण अफ्रीका में। कहाँ पर आता है? दक्षिण अफ्रीका में। ये वाला क्षेत्र है इसका, इस वाले क्षेत्र में बेल्ट्स आता है निचले वाले हिस्से में। Now see next question, निम्न में से कौन उष्णकटिबंधीय घास भूमि है? उष्णकटिबंधीय, बहुत ध्यान से देखना है आपके लिए, घास भूमि है। बेल्ट्स, प्रेरीज, लानोज, स्टेपीज। जी हाँ साथियों, कौन सी है उष्णकटिबंधीय? उष्ण का मतलब होता है गर्मी वाला क्षेत्र। तो उष्णकटिबंधीय में देखो कौन कौन से हैं, कंपोज है, पार्कलैंड है, सवाना है, लानोस है। ठीक है, तो लानोज आपका उष्णकटिबंधीय में शो हो रहा है। ठीक है, ये उष्णकटिबंधीय और शीतोष्णकटिबंधीय मैं आपके लिए जो है कल को किसी भी समय में बोर्ड के माध्यम से आपके लिए समझा दूंगा, आप घास के मैदान कभी भी भूलेंगे नहीं। ठीक है साथियों, छोटी सी वीडियो के माध्यम से। तो आपका लानोस वाला हो गया कौन सा, उष्णकटिबंधीय। जबकि वेल्ड्स है, प्रेरीज है, स्टेपीज है, यह शीतोष्णकटिबंधीय घास भूमि है, जबकि लानोस कौन सा है, उष्णकटिबंधीय है। ठीक है, अभी आप इन क्वेश्चंस को कर लीजिए, लेकिन कल मैं आपको ये सब घास के मैदान पर्टिकुलरली समझा दूंगा। किस क्षेत्र को चारागाह को वेल्ड कहते हैं? देखो वेल्ड्स फिर से मैं आ गया। वेल्ड्स किसको कहते हैं? कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, आयरलैंड या ब्राजील। देखिए ये, ये रहा आपका अफ्रीका महाद्वीप, और अफ्रीका महाद्वीप के सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा दक्षिण में दक्षिण अफ्रीका है, और दक्षिण अफ्रीका में ही आपके बेल्ट्स पाए जाते हैं, मैदान पाए जाते हैं। और इस प्रकार से अगर आप देखेंगे तो ये वाला कौन सा क्षेत्र हो गया, शीतोष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है बेल्ट, जैसा कि आपने लास्ट क्वेश्चन में पढ़ा था। Now see next question, भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? जी साथियों, ये रही भूमध्य रेखा आपकी बीचों बीच में, और यहाँ पर किस प्रकार के वन पाए जाएंगे बताइए साथियों। ये रहा अफ्रीका महाद्वीप और ये रहा आपका साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका। तो यहाँ पर जो अमेजन के जंगल हैं और यहाँ पर ये वाले हैं। बहुत जल्दी बताइए किस प्रकार के वन पाए जाएंगे। कई बार क्वेश्चन इस प्रकार के मैं करा चुका हूँ। भूमध्य रेखा के निकट उष्णकटिबंधीय पाए जाएंगे, पतझड़ी पाए जाएंगे, शंकुधारी पाए जाएंगे या घास वन स्थल पाए जाएंगे। देखिए साथियों, ये जो रेखा है यहाँ पर ये आपका अफ्रीका और ये आपका साउथ अमेरिका। यहाँ पर अगर आप देखेंगे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन यहाँ पर पाए जाते हैं साथियों, सदाबहार वन पाए जाते हैं, बहुत ऊंचे ऊंचे घने घने। ठीक है, तो उष्णकटिबंधीय वन यहाँ पर पाए जाएंगे। ठीक है साथियों, पतझड़ वाले वन यहाँ पर नहीं पाए जाएंगे। शंकुधारी वन आपके उच्च क्षेत्रों में पाए जाते हैं और घास स्थल भी यहाँ पर नहीं पाए जाएंगे, तो उष्णकटिबंधीय वन यहाँ पर पाए जाएंगे। ठीक है साथियों, now see question number twenty, शंकुधारी one कहाँ पाए जाते हैं? देखिए आज का जो है, अ, सेशन थोड़ा सा बड़ा है, मैंने सोचा कि आपके लिए ज़्यादा क्वेश्चंस कराए जाएं। शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं बताइए? उप आर्कटिक क्षेत्र में, ध्रुवीय क्षेत्र में, समशीतोष्ण क्षेत्र में या इनमें से कोई नहीं? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को बहुत जल्दी से रिप्लाई करें। जी साथियों, शंकुधारी वन, देखिए अगर हम देखें शंकुधारी वनों के लिए तो शंकुधारी वन कहाँ पर पाए जाते हैं?
देखिए ये एरिया आपका जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है और इसका जो ये वाला क्षेत्र जो है, मैं दोबारा बता दूं आपके लिए, ये इंडिया के एग्जाम्पल से बता देता हूं मैं। ये लो, ऐसी काम चल जाएगा। अगर हम इसके लिए देखें, शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? समशीतोष्ण क्षेत्र में, ध्रुवीय क्षेत्र में या उप आर्कटिक क्षेत्र में। तो ये वाला क्षेत्र जो है समशीतोष्ण क्षेत्र है और यहाँ पर आपकी हिमालय पर्वतमालाएँ हैं और इन्हीं हिमालय पर्वतमालाओं पर जो है शंकुधारी वन जो है वनों का जमावाड़ा है साथियों। तो कौन सा क्षेत्र हो गया? शंकुधारी वन कहाँ पर पाए जाते हैं? समशीतोष्ण क्षेत्र में। तो ये ये वाला क्षेत्र जो है समशीतोष्ण है। Now see next question, Siberia क्षेत्र में समशीतोष्ण कोणधारी वन किस नाम से जाने जाते हैं? साइबेरिया क्षेत्र, tundra, prairie, savanna, taiga. Reply fast. Siberia क्षेत्र, जी हाँ साथियों, सबसे पहले हमको जानना होगा साइबेरिया क्षेत्र है कहाँ पर। सबसे पहले हमको जानना होगा साइबेरिया क्षेत्र यहाँ पर है कहाँ पर। ये रहा आपका विश्व और ऊपर वाला क्षेत्र जो है इसको दोबारा मैं बना दूं। देखिए साइबेरिया है कहाँ पर, ये आपका नॉर्थ पोल है और ये आपका साउथ पोल है, ये आपका साउथ पोल है, सॉरी साउथ पोल है। और नॉर्थ पोल और साउथ पोल, नॉर्थ पोल के पास में एक विश्व का सबसे बड़ा कंट्री है जिसको हम कहते हैं रूस। क्या कहते हैं? रूस। और रूस में ही आपका साइबेरिया का क्षेत्र है। तो जैसा कि हमने पहले आपको बताया है कि ये वाला क्षेत्र जो है ध्रुवीय क्षेत्र है। ये कौन सा क्षेत्र है? ये टुंड्रा क्षेत्र है। ये कौन सा क्षेत्र है? टुंड्रा क्षेत्र है। और टुंड्रा क्षेत्र के जस्ट नीचे वाला हिस्सा ये वाला क्षेत्र है, ये वाला टैगा क्षेत्र है। साइबेरिया, यहाँ पर खूब बर्फ पड़ती है बीच बीच में, और बर्फ के समय में यहाँ पर खूब पत्थर जैसी स्थिति होती है। और जब यहाँ पर गर्मी का समय होता है, जैसा कि इस समय में यहाँ पर गर्मी बढ़ रही होगी, तो यहाँ की बर्फ पिघल जाएगी और क्या होगा, यहाँ पर पेड़ों पर बहुत हरे भरे पत्ते आ जाएंगे, बहुत खूबसूरत बन जाएगा यहाँ पर साइबेरिया का क्षेत्र। तो दरअसल यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, साइबेरिया क्षेत्र में समशीतोष्ण कोणधारी वन को किस नाम से जानते हैं? तो ये वाला आपका क्या हो गया, ये टुंड्रा हो गया, ठीक है, टुंड्रा। और ये वाला क्षेत्र कौन सा हो गया, टैगा हो गया। एक और मजे की बात मैं आपके लिए बता दूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं बात। देखिए साथियों, बहुत ध्यान से देखना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये ये टैगा क्षेत्र है, ये वाला टुंड्रा क्षेत्र है, अच्छा ये वाला टुंड्रा क्षेत्र है, लेकिन ये जो आपका ये वाला क्षेत्र है, यहाँ पर भी आपका टैगा क्षेत्र होना चाहिए, लेकिन दक्षिण दक्षिणी गोलार्ध में या सदर्न हेमिस्फीयर में आपका जो टैगा वाला क्षेत्र है वो यहाँ पर नहीं पाया जाता है, क्योंकि यहाँ पर समुद्र ही समुद्र है, यहाँ पर कोई भी वो नहीं है। समझ रहे हैं आप बात के लिए? तो टैगा प्रदेश आपका दक्षिणी गोलार्ध में नहीं पाए जाते हैं, जबकि टैगा क्षेत्र जो है उत्तरी गोलार्ध में पाए जाते हैं। मैं समझता हूँ आप सभी के लिए बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो आपका क्वेश्चन क्या था? कोणधारी वन समशीतोष्ण साइबेरिया क्षेत्र में पाए जाते हैं, कौन सा नाम है इनका? टैगा। कभी कभी आपने टैगा और टुंड्रा का नाम सुना होगा। निम्न में से किस प्रकार के वनों का विस्तार केवल उत्तरी गोलार्ध में होता है? देखिए लास्ट क्वेश्चन में मैं कुछ समझा रहा था, कुछ कुछ हम उसी के नजर में पहुंच रहे हैं। कौन से वन हैं? निम्न में से किस प्रकार के वनों का विस्तार उत्तरी गोलार्ध में पाया जाता है? उत्तरी गोलार्ध में कैसे पाए जाते हैं? मानसूनी वन पाए जाते हैं, भूमध्यसागरीय वन पाए जाते हैं, समशीतोष्ण वन पाए जाते हैं, कोणधारी वन पाए जाते हैं, या विषुवत रेखीय उष्णार्द्र वन पाए जाते हैं। रिप्लाई फास्ट साथियों। देखिए जो उत्तरी गोलार्ध है इसमें समशीतोष्ण वन पाए जाते हैं, इसमें समशीतोष्ण वन कोणधारी वन पाए जाते हैं। ठीक है साथियों, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में नहीं पाए जाते हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में नहीं पाए जाते हैं। थोड़ा याद करिए इससे पिछले वाले क्वेश्चन के लिए मैंने क्या बताया था आपके लिए, समशीतोष्ण कोणधारी वन कौन से हो गए? ये तो टुंड्रा प्रदेश हो गया, ये ये टैगा प्रदेश जो सेकंड नंबर पर आया है, टैगा प्रदेश, और टैगा प्रदेश के वन कैसे होते हैं? समशीतोष्ण होते हैं, कोणधारी वन होते हैं। ठीक है साथियों, कभी भी आप जो है रूस के साइबेरिया के वृक्षों को चाहे आप नेट पर सर्च करिए, चाहे आप टेलीविजन पर देखिए, तो ये टैगा क्षेत्र है, ये वाला समशीतोष्ण कोणधारी वन होते हैं ये, और ये वन जबकि यहाँ पर नहीं पाए जाते हैं। ठीक है साथियों, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। जबकि उत्तरी गोलार्ध में पाए जाते हैं, दक्षिणी गोलार्ध में नहीं पाए जाते। कौन से? समशीतोष्ण कोणधारी वन नहीं पाए जाते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन टोक्यो का बंदरगाह है? देखिए सारे के सारे बंदरगाह जो हैं ये जापान के हैं। कहाँ के हैं? जापान के हैं। जापान चीन के पास में एक इस प्रकार का कंट्री है जो कि चार हिस्सों में बटा हुआ है, होकाइडो, हानसू, शिकोकू और क्यूशू, चार द्वीप है इसमें से। जो आपका कोबो है, याकोहामा है, ओसाका है, नगोया है, ये चारों बंदरगाह आपके कहाँ के हैं? जापान के हैं। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कौन सा बंदरगाह टोक्यो का है? जो टोक्यो का बंदरगाह है साथियों, जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो, जो कि यहाँ पर स्थित है।
हांसू में स्थित है और यहीं पर है आपका योकोहामा बंदरगाह, बहुत फेमस है, विश्व प्रसिद्ध है। जापान की तो टेक्नोलॉजी के विषय में आप जानते ही हैं, सुना तो होगा ही खैर। ठीक है, तो आपका ऑप्शन टू यहाँ पर सही हो जाएगा। Now see next question, सर्वोत्तम कोटि का संगमरमर मिलता है। जी हाँ साथियों, ये तो बहुत जल्दी से बता देंगे आप लोग। देखिए सर्वोत्तम कोटि का जो संगमरमर है वो कौन सा है? मकराना। मकराना का संगमरमर जो है राजस्थान का सबसे ज़्यादा उत्तम क्वालिटी का संगमरमर है। ठीक है साथियों, now see next question, निम्नलिखित में से किस आणविक खनिज के संचित भंडार की दृष्टि से भारत प्रथम स्थान पर है? विश्व में प्रथम स्थान पर कौन से आणविक भंडार की दृष्टि से? जी हाँ साथियों, यूरेनियम है आपका, ग्रेफाइट, थोरियम, एंटीमनी, ये सभी आप सभी जो है खनिज पदार्थ हैं। बताइए साथियों किस में भारत का प्रथम स्थान है? देखिए ये जो थोरियम है, जो प्रथम नंबर पर जो थोरियम है, थोरियम के उत्पादन में भारत, ओ सॉरी मैंने यूरेनियम लगा दिया, थोरियम के उत्पादन में जो भारत है वो प्रथम स्थान पर है। ठीक है साथियों, थोरियम के, थोरियम में भारत जो है प्रथम स्थान पर है। और थोरियम सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? भारत में भी केरल में होता है। ठीक है साथियों, थोरियम जो है केरल में सर्वाधिक होता है, जबकि यूरेनियम कहाँ पर होता है? कजाकिस्तान में होता है सबसे ज़्यादा, कजाकिस्तान, कजाकिस्तान। ठीक है साथियों, और ग्रेफाइट कहाँ पर होता है? ग्रेफाइट आपका चीन में होता है, चीन, चीन है, भारत है, ठीक है साथियों, मैक्सिको है। तो इस प्रकार से आपका जो थोरियम वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल ठीक हो गया। थोरियम के उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। Now next question, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में अभ्रक का सबसे प्रमुख उत्पादक है? देखिए हम आपको बता दें अभ्रक क्या होती है। अभ्रक, अभ्रक एक ऐसा खनिज होता है जो फिटकरी या नमक का जो गंदा गंदा सा जो ढेला होता है इकट्ठा सा, वो चट्टान होता है जो कि ज़मीन के अंदर से निकलता है। और अभ्रक क्या होता है? विद्युत का पूरी तरीके से क्या होता है? कुचालक होता है, विद्युत का कुचालक होता है। सबसे पहले ये बात सोच लीजिए, कुचालक। इसका उपयोग कहाँ पर होता है? अभ्रक का प्रयोग कहाँ पर होता है? जो आप जो प्रेस होती है, जो इस्त्री होती है प्रेस, जिससे हम कपड़ों पर करते हैं, कपड़ों को सीधा करने के लिए, ठीक है, तो उसके लिए जो है उसमें जो एलिमेंट होता है वो वही जो है अभ्रक का होता है जो पॉलीथीन जैसा होता है, वो कभी जलता नहीं है। भले ही आपका जो है वो ख़राब हो जाए सिस्टम अंदर का, लेकिन वो कभी भी जलता नहीं है, पॉलीथीन जैसा होता है, ठीक है, भद्दा भद्दा सा, गंदा गंदा सा, वही अभ्रक होता है। चलो खैर, एक तो बात है, अभ्रक के उत्पादन में भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है। पूरी दुनिया में अभ्रक जो है सबसे ज़्यादा जो है भारत में ही होता है, बाकी अन्य देशों में नगण्य है। और भारत में भी सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? झारखंड में होता है। भारत में भी सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है साथियों? झारखंड में होता है, ठीक है, अभ्रक का उत्पादन। तो अभ्रक के उत्पादन में भारत सबसे अग्रणी देश है और भारत में भी झारखंड में जो है अभ्रक निकलता है। Now see next question, Bharat में स्वर्ण कहाँ पाया जाता है? सोना कहाँ पाया जाता है? देखिए साथियों, ये जो सोना जो है सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है? कोलार। कोलार की खदाना कहाँ पर है? कर्नाटक में है। सोना जो है कोलार की खदानों से निकलता है। जबकि आपका जो है पन्ना से हीरा निकलता है मध्य प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयले के किस प्रकार में कार्बन की मात्रा 95% होती है? बहुत जल्दी से बताइए। लिग्नाइट, पीट, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस। जी हाँ साथियों, lignite, peat, anthracite, bituminous. Reply fast. देखिए कोयले की अगर हम बात करेंगे तो एक कोयला होता है एंथ्रेसाइट, एंथ्रेसाइट जी साथियों, और एंथ्रेसाइट में जो है ये 94 से 98% कार्बन सर्वाधिक इसी में होती है और ये कोयला जो है सबसे उन्नत क्वालिटी का कोयला होता है। लेकिन जो सेकंड नंबर पे आता है बिटुमिनस, बिटुमिनस में भी आपका जो है अठहत्तर से अठहत्तर से छियासी प्रतिशत कार्बन होती है। जबकि हम बात करेंगे थर्ड नंबर पे है आपका लिग्नाइट। लिग्नाइट आपकी जो है बीस से तीस प्रतिशत, बीस से तीस प्रतिशत इसमें कार्बन होती है। जबकि पीट जो है सबसे घिसा पिटा, सबसे बेकार वाला कोयला होता है। ठीक है साथियों, तो आपका आंसर किसमें फिट हो रहा है? कोयले के किस प्रकार में कार्बन की मात्रा पचानवे प्रतिशत होती है? कौन सी कैटेगरी आ रही है आपकी? ये वाली कैटेगरी हो रही है, ठीक है, कौन सी? एंथ्रेसाइट वाली। तो एंथ्रेसाइट आपका सही आंसर है किसके लिए? For question number 28। Very nice, बहुत अच्छे, रिप्लाई भी करते रहें, अपना कीमती सुझाव भी देते रहें।
Now see question number twenty nine, संसार के कुल भूमि क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर वनों से आच्छादित है? देखिए संसार का जो है लगभग दस प्रतिशत, लगभग दस प्रतिशत, जबकि आप कुछ जगह भी देखोगे नाइन पॉइंट फाइव प्रतिशत भूमि पर ही, विश्व के नाइन पॉइंट फाइव प्रतिशत भूमि पर ही क्या है, वन पाए जाते हैं या वनाच्छादित है। जबकि भारत की बात करेंगे तो लगभग चौबीस परसेंट, चौबीस प्रतिशत जो है भारत की भूमि पर वन पाए जाते हैं। तो भारत की भूमि में कितने पाए जाते हैं? चौबीस प्रतिशत। विश्व की भूमि पर कितने पाए जाते हैं? कितने प्रतिशत भूमि पर? दस प्रतिशत वन पाए जाते हैं। ठीक है साथियों, कॉन्सेप्ट मैं समझता हूँ आपका क्लियर हो गया होगा। तो आपका जो है दस प्रतिशत वाला ऑप्शन सही है, जबकि भारत की कितनी भूमि पाए जाते हैं? चौबीस प्रतिशत पर भारत। दोनों पूछे गए हैं कई बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका, भारत या फिर जापान? जी हाँ साथियों, रिप्लाई फास्ट। देखिए जापान जो है, जापान छोटा कंट्री जरूर है, लेकिन मत्स्य उत्पादन में विश्व में इसका प्रथम स्थान है। दूसरी खास बात इसकी क्या है, यहाँ के बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत जो लोग हैं वो मछली के भोजन पे ही निर्भर हैं। तीसरी खास बात, यहाँ पर मछली का जो है पर हेड खपत जो है सबसे ज़्यादा जापान की है विश्व में। ठीक है साथियों, इस प्रकार से मत्स्य उत्पादन जो है जापान में सर्वाधिक होता है। नाउशी नेक्स्ट साथियों, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, विश्व में परमाणु शक्ति का सबसे बड़ा उत्पादन तथा उपभोक्ता है। परमाणु शक्ति, परमाणु शक्ति की तो कहने क्या है, चाहे यूएसए हो, चाहे आपका चीन हो, चाहे आपका रशिया हो, चाहे जर्मनी हो। देखिए सबसे ज़्यादा परमाणु शक्ति का उत्पादन और उपभोक्ता दोनों ही क्षेत्रों में क्या है, यूएसए आगे है, संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है साथियों, नाउशी नेक्स्ट, नियाग्रा जलप्रपात कहाँ स्थित है? फ्रांस में, जर्मनी में, संयुक्त राज्य अमेरिका में या फिर नॉर्वे में? नियाग्रा जलप्रपात, ठीक है, नियाग्रा का मतलब ही होता है, कैसे होता है? गर्जना से होता है। एक ऐसा जलप्रपात, एक ऐसा झरना जो कि काफ़ी ऊंचाई से गिरता हो। ये जो नियाग्रा जलप्रपात है साथियों, ये कनाडा कहाँ पर पाया जाता है? कनाडा और यूएसए की सीमा पर पाया जाता है। कनाडा और यूएसए की सीमा पर कौन सा पाया जाता है? नियाग्रा जलप्रपात पाया जाता है। ठीक है साथियों, यहाँ पर एक नदी बहती है, कौन सी नदी बहती है? सेंट लॉरेंस, सेंट लॉरेंस नदी पर यह स्थित है।
बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये। ठीक है साथियों, जबकि भारत का नियाग्रा चित्रकूट जल जलप्रपात जिसे बोलते हैं इंद्रावती नदी पर है, जो कि छत्तीसगढ़ में है। भारत का नियाग्रा कहाँ पर है? इंद्रावती नदी छत्तीसगढ़ पर है, चित्रकूट में। ठीक है साथियों, now see next question. तो आपका जो ऑप्शन है, सॉरी ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा? देखो कनाडा तो यहाँ पर है नहीं, तो यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका वाला जो है ऑप्शन सही हो जाएगा। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में नियाग्रा जलप्रपात जो है सेंट लॉरेंस नदी पर स्थित है, जो कि चीन और कनाडा, वो यूएसए और कनाडा के मध्य में है लगभग। Now see next question, संसार की सोने की सबसे बड़ी खान किस देश में है? दक्षिण अफ्रीका गणराज्य में, संयुक्त राज्य में, जाम्बिया में, मोरक्को में। बहुत जल्दी से रिप्लाई करें साथियों। एक जगह है जिसको बोलते हैं अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप का जो है, जो दक्षिण वाला क्षेत्र है, जी साथियों ये वाला क्षेत्र है, यहाँ पर सोने की सबसे ज़्यादा खदानें हैं। पूरे विश्व का सबसे ज़्यादा सोना जो है यहीं पर निकाला जाता है और यहाँ पर सोना जो है विश्व की अपेक्षा सबसे ज़्यादा सस्ता भी है। ठीक है साथियों, काश यहाँ दक्षिण अफ्रीका जाने का मौका मिल जाता, हम्म तो सोना ही सोना ले आता। कौन कौन जाने का इच्छुक है दक्षिण अफ्रीका सोना लेने? तो ऑप्शन देखिए, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका वाला जो ऑप्शन है वो ठीक होगा। संसार की सोने की सबसे बड़ी खदान कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत है। बहुत ही इजी अच्छा है। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत साथियों कौन से होते हैं? पारंपरिक का मतलब होता है परंपरा से, जो लंबे समय से लगातार जो है इस्तेमाल में आ रहे हैं। जैसे कौन कौन से परंपरागत स्रोत होते हैं, हैं ऊर्जा के, बताइए साथियों। जैसे कोयला, कोयला है, पेट्रोल है, डीजल है, कच्चा तेल है, ये सब आपके पारंपरिक में है। ठीक है साथियों, और जल है, ये भी पारंपरिक में है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो है आपका जल वाला ठीक हो जाएगा, ये पारंपरिक स्रोत हैं ऊर्जा के। जबकि गैर पारंपरिक में कौन से आते हैं? पवन है, वन है, ज्वार है, सूर्य है, ज्वार भाटा है, सूर्य, ये आपके गैर पारंपरिक में आएंगे। ठीक है, ठीक है साथियों। Now see next question, किस देश में पवन चक्कियों से विद्युत पैदा की जाती है? कौन सा देश है ऐसा? पवन चक्की। वैसे तो पवन चक्की भारत में, साउथ इंडिया में ज़्यादा पाई जाती हैं, लेकिन पवन चक्कियों से विद्युत पैदा करने वाला देश कौन सा है? नीदरलैंड। नीदरलैंड जो है कहाँ का देश है? यूरोप का कंट्री है ये, यूरोप।
ठीक है साथियों, यूरोप का कंट्री है नीदरलैंड। तो नीदरलैंड में पवन चक्कियों से विद्युत पैदा की जाती है। बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर ऊंची ऊंची लगाई गई हैं। खनिज पदार्थ है साथियों, खनिज पदार्थ क्या होता है? बहुत जल्दी से रिप्लाई करें। ऊर्जा संसाधन, अनापूर्ति संसाधन, अक्षय संसाधन, कोई नहीं। जी, खनिज पदार्थ जो हैं कहीं ना कहीं खोद कर निकाले जाते हैं, ठीक है, जो कि ऊर्जा संसाधन होते हैं जो खोद कर निकाले जाते हैं, ठीक, जैसे कोयला। Now next question, कोयला है, पेट्रोलियम है। विश्व में तेल का सबसे बड़ा उपभोक्ता है। जी साथियों, विश्व में तेल का सबसे बड़ा उपभोक्ता कौन सा कंट्री है? रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका, लीबिया, ईरान। जी हाँ, देखिए तेल का सबसे बड़ा उपभोक्ता कौन है? यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह खनिज जो अवसादी शैलों की परतों के बीच मिलता है। अवसादी शैलें, शैलें कितने प्रकार की हैं? आग्नेय इग्नियस, अवसादी सेडिमेंट्री, रूपांतरित मेटामॉर्फिक, जिनको कायांतरित के नाम से भी जानते हैं। जी साथियों, वह खनिज जो अवसादी शैलों से मिलता है, मतलब सेडिमेंट्री रॉक से मिलता है। अवसादी शैलें कैसी होती हैं? परतदार होती हैं। तो ऐसी शैलों से जो मिलने वाला खनिज होता है आपका, वह है लोहा। कौन सा है? लोहा। जबकि कोयला है, सोना है, चांदी है, ये सब कैसी हैं? ये आग्नेय शैलों से मिलने वाले हैं। ठीक है, ये कैसे मिल रहे हैं? आग्नेय। हालांकि कोयले का कुछ ऐसा हिस्सा होता है जो बेकार वाला है, जिसको पीट कहते हैं, ये आपका किससे मिल जाता है? ये भी आपका अवसादी, अवसादी से मिल जाता है। लेकिन मैक्सिमम कोयला जो है कहाँ से मिलता है? वो आपका, वो आपका आग्नेय से मिलता है। ठीक है, इस प्रकार से इस दृष्टि से आप देखेंगे तो लोहा, लोहा जो है अवसादी शैलों का एग्जाम्पल है। ठीक साथियों, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, वह खनिज जो अवसादी शैलों की परतों के बीच में है। अवसादी शैलों की परतों के बीच में कौन सा है बताइए? कोयला, सोना, लोहा, चांदी। जी, तो आपका ये लोहा हो गया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्ति का अपारंपरिक स्रोत है।
देखो, पारंपरिक और अपारंपरिक, पारंपरिक के विषय में हमने पिछले क्वेश्चन में जिक्र किया है, लेकिन अपारंपरिक जिसको हम गैर परंपरागत कहेंगे, कौन कौन से हो जाएंगे बताइए? कोयला है, खनिज तेल है, ताप विद्युत है, सौर ऊर्जा है, कौन सा हो जाएगा? तो कोयला बहुत समय से इस्तेमाल हो रहा है, खनिज बहुत समय से पुराने पूर्व काल से ही इस्तेमाल हो रहा है, ताप विद्युत हो रहा है। लेकिन जो सौर ऊर्जा है, ये सोलर पैनल के माध्यम से हम इसका जो इस्तेमाल कर रहे हैं, यही आरंपर अपारंपरिक है, इसी को गैर परंपरागत कहेंगे। जैसा कि हमने साथियों बताए थी, गैर परंपरागत या अपारंपरिक जो स्रोत हैं वो कौन से हैं? सूर्य है, पवन है, महासागरीय ऊर्जा है, भूतापीय ऊर्जा है, बायोमास ऊर्जा है। ठीक है, ये आपके जो हैं गैर परंपरागत जीव ईंधन है। ठीक है, तो ये क्या है? एक गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। Now see next question, Indira Gandhi, Indira point का अन्य नाम क्या है? इंदिरा पॉइंट कहाँ पर है साथियों? इंदिरा पॉइंट भारत का दक्षिणतम बिंदु है। इंदिरा पॉइंट भारत का दक्षिणतम बिंदु है साथियों। अंडमान निकोबार में ग्रेट निका ग्रेट निकोबार में है साथियों। कहाँ पर है? ग्रेट निकोबार। और इसको हम किस नाम से जानते हैं? पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से जानते हैं। दरअसल अब भारत की पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी 19 फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को पिग्मेलियन पॉइंट पर पहुंची थी। और यहीं का एक आ, मतलब आप कह सकते हो अंडमान निकोबार का एक जो स्थानीय सांसद था, उसने ही इस पिग्मेलियन पॉइंट को क्या है, इंदिरा पॉइंट का नाम दिया साथियों। तो आपको इंदिरा पॉइंट का जो है इतिहास भी समझ में आ गया होगा। 19 फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को पिग्मेलियन पॉइंट से इंदिरा पॉइंट में कन्वर्ट हो गया। इस प्रकार से जो है आज की सीरीज साथियों पूरी हो गई है। हमने आंसर की आगे जो है लगा रखी है। कभी भी आपको हेल्प की आवश्यकता पड़े तो आप यहाँ से ले सकते हैं हेल्प। ठीक है साथियों, आज का सेशन कैसा रहा इसको लाइक और शेयर कर दें और कमेंट बॉक्स में अपना जो है कीमती सुझाव जरूर दें। ठीक है साथियों, इसी के साथ आज के लिए जय हिंद, जय भारत।